सोशल मीडिया पर Channel Mahalaxmi की ओर से सुबह सुबह आठ बजे आपके पास बहुत पावन दिन है, आज पूर्णिमा का दिन है और हम आज ये तीसरे तीर्थंकर का जन्म कल्याणक है। पर आज बात कर रहे हैं कुछ, जब रक्षक ही भक्षक बन जाए तो कौन बचाए। युवा हो जान चली जाए और छोटी बिटिया हो, अरे नर्सरी की है अभी तो पढ़ने के लिए जाने के लिए खेलने कूदने में स्कूल जा रही है और स्कूल ले जाने वाला ही भक्षक बन जाए तो क्या हो जाए। आज बस उसी से यह चित्र दिखा रहे हैं। हमारे ही पड़ोस में आनंद विहार के अंदर ही विवेकानंद स्कूल का ड्राइवर बस चलाता है। उसी स्कूल की बस के अंदर कंडक्टर और अटेंडेंट गलत हरकत करता है, मुंह पर पट्टी चिपका देता है और गलत हरकत करता है। छोटी सी तीन साल की बिटिया, क्या उम्र होगी, कुछ जानती नहीं पहचानती नहीं, रोज उसके बाल बिगड़े हुए, कपड़े बिगड़े हुए और तकलीफ में आती थी, परेशान है, माँ बाप समझ नहीं पाते थे। घटना आठ तारीख से चल रही थी पर मुंह खोलने की किसी में दम नहीं थी। देख रहे हैं आप, ये माँ ने शिकायत करी, पर माँ ने शिकायत क्या करी, माँ बाप ने दोनों ने फिर दब गए, दबा दिए गए, डर गए, क्या हुआ पता नहीं। शिकायत करने के बाद रितेश जैन जी हमारे यहाँ की, और उन्होंने फिर थाने में, ये तो गनीमत रखो पॉस्को एक्ट की बात है, इसलिए पुलिस ने अपने आप कार्रवाई कर ली है, दो को पकड़ लिया है, पर स्कूल और अभिभावक दोनों ही चुप हो गए। एप्लीकेशन देखी, कई अभिभावक शिकायत लिखी, ऐसी गलत हरकत हो रही है इस स्कूल के, इसी बस के अंदर जो दिख रहे हैं कई जैन परिवारों के इसमें नाम हैं। हमने कई से बात करने की कोशिश की, लेकिन सबों में इतना डर है कि कल हमारे वहां बच्चे के साथ कुछ गलत हरकत स्कूल वाले ना कर दें, प्रिंसिपल की दहशत है, यह सब बताया गया। हैरान हो जाते हैं जब एक गल, और वही अटेंडेंट जो दोषी होता है वही फिर बस में आते हुए दिखता है। हमने एक माँ से बात करी, उन्होंने कहा मेरा नाम मत बताइएगा। सुनिए, ऐसे में दो तीन से बात करने की कोशिश की, लेकिन कोई अपने ही पीड़ित होने के बाद जबान नहीं खोलते हैं। आज ऐसी हालत आ गई है माँ बाप की, दबाने की कोशिश हर की है, चाहे पुलिस हो चाहे पीड़ित अभिभावक हो। पर हाँ, एक माँ ने क्या कहा आप सुन लीजिए।
परसों कंप्लेंट हुई है सर, पर ये आठ तारीख से चल रहा था। ये आ, उनकी मुंह जबानी है, अ, जो वो है ना ऑनर, उनकी मुंह जबानी है कि ये आठ तारीख से हो रहा था और पेरेंट्स क्यों चुप बैठे रहे मुझे नहीं पता सर।
हाँ।
पेरेंट्स क्यों चुप बैठे हुए थे अगर इतने दिन से हो रहा है, हमें खुद नहीं समझ आ रहा। और पेरेंट्स सामने भी नहीं आ रहे हैं। वो कह रहे हैं बस में लास्ट रूट था बच्ची का। मुझे लग रहा है मेरे को वो बच्ची, मैंने उसको बाई फेस देखा भी है। मैंने तो एक हफ्ते पहले बस लगवाई है।
हाँ।
मैंने पाल सर से बात करी है, पाल सर ने उसका रोहित का ही नंबर दिया, रोहित से ही बात करवाई, रोहित ने ही फॉर्म दिया मुझे। इनफैक्ट मेरे आंखों के आगे उसका चेहरा नहीं हट रहा है। और उस लेडी ने अपना दुख बयां करा है कि कि वो मेरी लड़की के साथ गलत हरकतें करता था, मुंह पे टेप लगा के।
मुंह पे टेप लगा के, मतलब वो लास्ट बेटी उतरती थी वहां पर।
मुंह पे टेप लगा। बिल्कुल लास्ट इंदिरापुरम स्टॉप है लास्ट, मुझे इतना पता है।
इसमें कितने बच्चे जाते हैं इसके इसके अंदर, बस के अंदर?
इस बस के अंदर मेरे ख्याल से आप मान लो दस पंद्रह पंद्रह बच्चे होंगे।
और ये जो अटेंडेंट और जो कंडक्टर ये हैं इस तरह कल्प्रिट इसमें एक मेन,
हाँ, कल्प्रिट, मेन कल्प्रिट, हाँ जी। और और आपको एक और बात बताती हूँ, कल मैं बेटी को लेने छोड़ने भी गई हूँ और मेरी बेटी बता रही है कि ट्यूसडे को ट्यूसडे को उसके खिलाफ ये सब हुआ है, तो वो बस में चढ़ के आया साईं बाबा मंदिर आनंद विहार, जहाँ पे बैरिकेटिंग लगी हुई है स्कूल से आगे, आ, शायद लेफ्ट लेफ्ट लेते ही आगे यू टर्न लेके वो वहां पे साइड में बस रुकी और वो वहां से उतर गया।
मतलब उसी वो कल्प्रिट उसी बस में आया।
उसी दिन, हाँ, कल्प्रिट उसी बस में आया। मैंने वो एक्श- मैंने वो बात वहां पे उठाई, उन्होंने मेरी बात को दबा दिया, हमने उसको वापस बु- वो, वो बस में चढ़ने ही नहीं दिया, हमने उसको वापस बुला लिया उसी टाइम।
पर ये ऐसा हुआ कैसे? स्कूल वाले क्या कर रहे हैं, वो केस को दबा रहे हैं?
हाँ जी, केस को दबाने की कोशिश हुई जा रही है और पेरेंट्स तो इतना दब गए हैं कि पता नहीं वो कहाँ कौन से भवन में चले गए हैं, मेरे को नहीं समझ आ रही।
मतलब वो डर गए हैं, सहमे या दबा दिए गए हैं, कुछ ऐसी कारण है।
हाँ नहीं, जो ये प्रिंसिपल है ना, ये बहुत तेज है, मैं आपको बताती हूँ।
क्या कहा हमने आज? रक्षक ही भक्षक हो गए हैं। मेरठ का बेटा एमबीए कर रहा है और मालूम चला है कि उसकी तो नौकरी का लेटर आ गया है एसेंचर से। जनवरी में नौकरी लगनी थी, भर्ती होनी थी, एमबीए कर रहा था मुद्रा इंस्टीट्यूट मीका से। लेकिन कहते हैं वहां पर किसी को सलाह दी थी, आपको बताया ही था, उसने सलाह दी थी कि भाई इतनी तेज गाड़ी चलाओगे तो दुर्घटना हो जाएगी, ऐसे मत करो, हम तो बच गए पर किसी और से। बस उसने कहा था ना, मालूम है ना आपको, उस पर उस समय प्रियांशु जैन पीछे बैठा था, उसका दोस्त गाड़ी चला रहा था। उस गाड़ी चलाने वाले ने दे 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 चाकू से ऐसे वार किए, जिंदगी चली गई। मालूम चला है वह फरार होकर पंजाब पहुंच गया था। हैरान हो जाते हैं आप जब गजब की बात मालूम चलती है। और पंजाब पहुंचते में जब पकड़ा गया तो मालूम चला वह वहीं कांस्टेबल है गुजरात पुलिस का, वीरेंद्र। देखिए जरा, यह है वह वीरेंद्र बरिहार। विश्वास होता है आप पर कि जब पुलिस के अंदर ही, जब स्कूल में ले जाने वाले ही हमारे भक्षक बन जाएंगे तो बचाने वाला कौन? ऊपर से परवरदिगार आएगा। विश्वास नहीं होता। पर जब पकड़े गए तो उसने स्पष्ट कहा, इसने कहा हाँ भाई, उसने मुझसे सिर्फ इतना ही कहा था कि गाड़ी तेज मत चलाओ, पर मैं पुलिस वाला और मुझे बच्चा सिखा रहा है, मैं नहीं कंट्रोल कर पाया। गाड़ी में दो दो चाकू हैं, क्या गात गजब की बात है।
पुलिस वाले ये रख के चलते हैं। और क्रोध सीमा की बात नहीं है, नाक की बात, मूछों की बात, एक बच्चे की हत्या कर देते हैं, भाग जाते हैं, नहीं पकड़े जाएंगे, चार दिन बाद छुप के आ जाएंगे, पता नहीं चलेगा। पर वह था, समाज ने सबसे मिलकर जब कोशिश की तो गुजरात पुलिस अपने ही आदमी को पकड़कर ले आई है। पूरा परिवार हतप्रभ है। इकलौता युवा आज जिसकी अर्थी कंधों पर उठती है, उस माँ बाप से पूछो। पिता कहते हैं उसको मैं खुशी खुशी समझ लो अपने कंधे पर लेकर जून 2022 में अहमदाबाद में भर्ती कराने गया था और नवंबर 2024 में उसकी अर्थी लेकर आया हूँ। क्या मैं सोच सकता है कोई कि ले किस लिए गया, लाया किसे है? क्या विश्वास करेगा कोई? बड़ी बहन कहती है कि हम दोनों साथ साथ रहते थे और मुझे छोटी माँ कह के पुकार, सात साल बड़ी है, कहती मुझे कहता था मेरी दो दो माँ है, कितने प्यार से रहते थे। बड़ी बेट जो बहन है उसने कहा कि चंद घंटे पहले उसको पॉट्स के लिए मैंने पैसे ट्रांसफ़र किए थे, निकाल नहीं पाया, उसकी जान निकाल दी गई। यह उसकी बहन का, बड़ी बहन गीतिका का कहना है। माँ का रो रो कर बेहाल है, कहती क्या करे, मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस मेरा बेटा मुझे वापस चाहिए। मोदी की जहाँ पर मुख्यमंत्री है, गृह मंत्री का शासन जहाँ चलता है, वहाँ गुजरात में ऐसे कातिलाना हमलों का राज चलता है। दहशत में है पूरा परिवार। आज जब तक आप इस वीडियो को खोलकर देख रहे होंगे, दिल्ली के इतिहास की तेरह दीक्षाओं का शुरुआत हो चुकी है। सुबह केश लोच हुआ, जब कोई महिला अपने बालों को उखाड़ती है ना, तो कहते हैं सबसे सौंदर्य की वही पहचान होती है। और जैन आर्य का जब बनना होता है तो सब इस राग को, इस प्रेम को, इस मोह को त्यागना पड़ता है। जंगली घास की तरह उखाड़ने के दृश्य होते हैं आज सुबह। और अब दीक्षाएं देने का वक्त आ रहा है। एक इतिहास नया दिल्ली में फिर बनने जा रहा है। गणाचार्य विराग सागर जी ने बनाए। और ये देख रहे हैं आप, कल यहाँ पर आचार्य श्री विनीत सागर जी भी आए थे। सत्संग मंच को देखने के बाद आध्यात्मिक सम्मेलन भी हुआ था और जनता, गजब की बात थी, लोग दूर दूर से आ रहे हैं। दिल्ली वाले अगर आप कहीं नहीं हैं तो आज यहीं जा रहे हैं, यही सोच सकते हैं। पर हाँ, कल विक्की डी पारख ने बहुत कुछ कहा कि दीक्षा के समय तीन होते हैं, बाल्यावस्था, युवावस्था और प्रौढ़ावस्था। आप किस श्रेणी में हैं और क्या कर सकते हैं। सवाल जवाब अच्छा था। और फिर एक क्षण उन्हीं से सुन लेते हैं जो उनका दो घंटे का रंगारंग था, एक झलक उसकी देख लेते हैं।
आज वो बेटी सब कुछ छोड़कर जा रही है। और अब सोचो कि त्याग की कीमत क्या है साहब।
हमारे संसार में तो आपके पास पैसे ज्यादा हो तो आपकी इज्जत आबरू ज्यादा, लेकिन जब आप अपने आप को धर्ममय बना देते हैं साहब, तो वहां पे त्याग की कीमत ज्यादा है। जो जितना ज्यादा त्यागी उसकी कीमत उतनी ही ज्यादा साहब। सबके मन में जब हमारी विश्व दीदी और तमाम दीक्षार्थी बहना जब बिनौली के लिए जाती थी सबके घर, तब आपसे एक सवाल पूछा जाता था दीदी, आप सबसे एक सवाल पूछा जाता था, ये उम्र है क्या दीक्षा लेने की? सच बताओ, आपके मन में भी कहीं ना कहीं शंका होती होगी, ये उम्र है क्या दीक्षा लेने की? आपने संसार को समझ लिया क्या? ऐसा क्या संसार आपको खराब लग गया कि आपको संयम मार्ग अच्छा लगने लगा? ये कई लोगों के मन में अभी भी सवाल होगा, ये उम्र है क्या दीक्षा लेने की? लेकिन मैं कह दूं, हाँ, यही उम्र है दीक्षा लेने की। कैसे? मैं आपसे कह दूं कि धर्म करने की तीन अवस्था है। पहली अवस्था बाल अवस्था, दूसरी अवस्था युवा अवस्था, और धर्म करने की तीसरी अवस्था है एंड that is वृद्धा अवस्था। आपको पता है जब बाल अवस्था होती है ना, तब आपके पास धर्म करने का समय होता है। होता है कि नहीं होता? धर्म करने का समय होता है, धर्म करने की शक्ति भी होती है, लेकिन आपको पता है बाल अवस्था में क्या नहीं होती आपके पास? बुद्धि नहीं होती धर्म करने की। बाल अवस्था गई, आगे बढ़े युवा अवस्था। युवा अवस्था में आपके पास बुद्धि है धर्म करने की, शक्ति भी है धर्म करने की, लेकिन आपके पास क्या नहीं है पता है? समय नहीं है साहब, समय आपका चला गया। तीसरी अवस्था वृद्धावस्था। वृद्धावस्था में आपके पास समय तो बहुत सारा है, वृद्धावस्था में समय बहुत सारा है, समझ भी है, लेकिन आपके पास क्या नहीं होती साहब? आपके पास धर्म करने की शक्ति नहीं होती। अब मुझे बताओ कि धर्म कब करेंगे? मैं आपसे कह दूं कि भगवान के सामने अगर तीन कैरी चढ़ानी हो और तीन कैरी, एक कच्ची कैरी हो, एक बिल्कुल पकी हुई स्वादिष्ट कैरी हो और तीसरी सड़ी गली कैरी हो, आप सच बताओ भगवान के सामने क्या अर्पण करोगे? रत्न शिरोमणि समान सूर्य दर्श है, श्रमण ज्ञान ध्यान दर्श, धैर्य का आदर्श। विमर्श है, विमर्श है, विराग का विमर्श है। एक बार विमर्श है, विमर्श है, विराग का विमर्श है, विमर्श है, विमर्श है, विराग का विमर्श है।
और हाँ, क्या कहता है शुरू शुरू में, आज हमारे तीसरे तीर्थंकर, अयोध्या के बाहर जन्म लेने वाले पहले तीर्थंकर, तीर्थंकर श्री संभवनाथ जी, आज उन्हीं का जन्म होता है।
श्रावस्ती नगरी के महाराजा जितार जी के महारानी सुसीना जी के गर्भ से जन्म तक पंद्रह माह तक लगातार उनके राजमहल श्रावस्ती पर रत्नों की बरसात कुबेर करता है। साढ़े तीन करोड़ रत्न एक बार में, कुछ कहते हैं तीन बार, कोई कहते हैं दिन में चार बार, पंद्रह माह तक इतने रत्नों की बरसात होती है वहां पर। धनाढ्य का प्रतीक संपन्नता होती है। आयु थी साठ लाख पूर्व की, कद था चौबीस फुट ऊंचा उतंग। सोच सकते हैं, कल्पना कर सकते हैं इतने आयु। दूसरे तीर्थंकर के दस लाख करोड़ सागर के बाद आप अग्र विमान से उतरकर इस धरा पर श्रावस्ती में जन्म लेते हैं। सब कुछ भूल जाना, तीर्थों के कल्याण खूब जोर शोर से मनाना, यही जैन संस्कृति की, यही आपके जैन कुल लेने की पहचान होती है। फिर मिलेंगे आपके साथ कुछ रोचक जानकारी के साथ। मिलते रहिए आठ से आठ सादर ठाट बाट के साथ। खुश रहिए, आनंद से रहिए, सरल विनयपूर्ण जीवन व्यतीत कीजिए। सादर jaijinendra.